तो लखनऊ में यूपी विधान परिषद उपचुनाव लड़ेगी समाजवादी पार्टी। तो विधान परिषद उपचुनाव समाजवादी पार्टी भी लड़ेगी। एमएलसी की 2 खाली सीटों पर चुनाव लड़ेगी समाजवादी पार्टी। आज की बैठक में सपा अध्यक्ष ने ये दिशा निर्देश दिए हैं। तो एक बैठक में सपा सुप्रीमो ने ये दिशा निर्देश दिए हैं। नेताओं कार्यकर्ताओं को चुनाव की तैयारी करने के दिशा निर्देश भी सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव ने इस बैठक में दिए हैं। वहीं एमएलसी उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कल किया जाएगा। सभी विधायकों को 11 बजे पार्टी कार्यालय बुलाया गया है और कल दोनों ही प्रत्याशियों के नामों का भी ऐलान किया जाएगा, जिसके लिए सभी नेताओं और विधायकों को पार्टी कार्यालय कल सुबह 11 बजे बुलाया गया है। तो कल सुबह 11 बजे नामों का ऐलान होगा। कल होगी निकाय चुनाव के परिणाम की समीक्षा। 29 मई को एमएलसी के लिए मतदान होगा, जिसके लिए बीते दिनों जो है सपा की तरफ से महत्वपूर्ण दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। तो यूपी विधान परिषद उपचुनाव लड़ेगी समाजवादी पार्टी, जिसके लिए कल यानी कि 18 मई को सुबह 11 बजे नामों का ऐलान किया जाएगा। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी विभांशु हमारे साथ जुड़े हैं। विभांशु, सपा ने ये तो ऐलान कर दिया है कि वो उपचुनाव लड़ेगी और इस रेस में किन किन के नाम जो है वो अभी तक सामने आ रहे हैं?
जी मुस्कान, अगर बात की जाए नामों की तो नामों पर अभी चर्चा की गई है। आज समाजवादी पार्टी के प्रदेश दफ्तर पर एक बड़ी बैठक बुलाई गई थी, जिसमें सपा के सभी विधायक, विधान परिषद के सदस्य एवं तमाम पदाधिकारी मौजूद रहे हैं। आज नामों पर चर्चा की गई है, नामों का भी ऐलान नहीं किया गया है। अगर बात करें तो कई ऐसे नामों पर कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी विचार कर रही है जो 2024 चुनाव में एक बेहतर परिणाम दे सके पार्टी को। अभी अगर बात की जाए तो किसी तरह के नामों की जो नामों का एक तरह से बात की गई है सपा में, उसका नाम बाहर नहीं आया है। कल माना जा रहा है कि कल की जब बैठक होगी 11 बजे से, इसमें सभी विधायक समाजवादी पार्टी के मौजूद रहेंगे, उनके समक्ष नामों की अंतिम मुहर लगाने की प्रक्रिया होगी। अगर बात करें तो पार्टी के प्रमुख।
ठीक है, बिल्कुल, धन्यवाद विभांशु हमारे साथ जुड़ते हुए दर्शकों तक तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो लखनऊ यूनिवर्सिटी में छात्रों का विरोध प्रदर्शन देखने को मिला है। लखनऊ यूनिवर्सिटी में छात्रों का विरोध प्रदर्शन की तस्वीरें भी सामने आई है। बड़ी संख्या में छात्र अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन करते हुए यूनिवर्सिटी कैंपस के अंदर दिखाई दिए हैं। एबीवीपी छात्रों समेत कई छात्र प्रदर्शन में शामिल नजर आए। छात्रों ने यूनिवर्सिटी प्रशासन पर गंभीर आरोप लगाए हैं। तो यूनिवर्सिटी प्रशासन पर गंभीर आरोप लगाते हुए एबीवीपी के कार्यकर्ताओं ने जमकर प्रदर्शन किया है। भीषण गर्मी में नहीं मिल पा रहा है पानी, यही वजह है प्रदर्शन को लेकर जो विश्वविद्यालय के शौचालय में भी ताला लगा दिया गया है।
मांगे पूरी नहीं होने तक ये प्रदर्शन यूं ही जारी रहेगा। तो एक बार फिर से इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी विभांशु हमारे साथ जुड़े हैं। विभांशु, लखनऊ यूनिवर्सिटी में कैंपस के अंदर छात्रों का विरोध प्रदर्शन देखने को मिल रहा है, क्या कुछ वजह बताई गई है?
जी मुस्कान, आपको बता दें राजधानी लखनऊ के लखनऊ विश्वविद्यालय में छात्रों के गुटों के द्वारा खराब पानी की व्यवस्था को लेकर और साथ ही साथ एक तरफ भीषण गर्मी है और जहां पूरा देश कहीं ना कहीं गर्मी से त्रस्त है और साथ ही साथ अगर बात की जाए तो uttar pradesh के अधिकांश जिलों में हीट वेव की चेतावनी दी गई है। उसी क्रम में विश्वविद्यालय प्रशासन के जो तमाम छात्र हैं उनका यही मांग को लेकर आज धरने पे बैठे हैं कि उन्हें भीषण गर्मी से निदान दिलाने को लेकर जो स्कूल प्रशासन है, विद्यालय प्रशासन है, वो शुद्ध पेयजल की व्यवस्था करे और शौचालय में जो ताला लगाया गया है उससे ताला हटाया जा सके, जिससे छात्रों को दिक्कतों का सामना करना न पड़े। आपको बता दें राजधानी लखनऊ में अगर बात की जाए तो विश्वविद्यालय के अंदर में ABP, NSUI एवं समस्त जो छात्रों का गुट होता है वो आज प्रदर्शनरत है। उनका साफ तौर से ये कहना है कि अगर जब तक हमारी समस्याओं को प्रॉक्टर बोर्ड के लोग नहीं सुनते हैं, जिम्मेदार नहीं सुनते हैं, तब तक हमारा ये आंदोलन जारी रहेगा। आपको बताएं कि अभी अगर
बिल्कुल विभांशु, छात्रों ने साफ तौर पर यह तो कह दिया है कि आंदोलन जारी रहेगा और भीषण गर्मी में जो छात्र है वो प्रदर्शन भी करते हुए दिखाई दिए। तो क्या कोई जिम्मेदार यूनिवर्सिटी का इन प्रदर्शन में पहुंचा? क्या इन छात्रों की मांगों को सुनने के लिए किसी ने जहमत उठाई है?
जी आपको बता दें कि अगर बात की जाए तो अभी तक प्रॉक्टर बोर्ड के कुछ सदस्य आकर छात्रों के गुटों से बातचीत किए हैं और उचित रास्ता निकालने की बात कही है। उससे ठीक पहले आपको बताएं कि विरोध प्रदर्शन के दौरान एक छात्र तेज धूप से बेहोश हो गया, जिसके बाद कॉलेज प्रशासन की जो मेडिकल टीम है और साथ ही साथ डॉक्टर टीम वो उसे उचित परामर्श के लिए वहां से ले गई और लगभग माना जा रहा है कि देर शाम तक छात्रों के गुटों को प्रॉक्टर बोर्ड के तमाम जो जिम्मेदार है उनके जो नुमाइंदे होंगे, यानी कि जो छात्रों के समूह का जो नुमाइंदा होगा उसको बुलाकर और आगे की जो उनकी मांग है उसको मान ली जाएगी और जल्द ही विश्वविद्यालय प्रशासन के अंदर में जो उनकी समस्या उसे निदान दिलाने के लिए तो आश्वासन भी दिया जा चुका है। देर शाम तक इसको लेकर।
बिल्कुल ठीक है विभांशु, अब तो ये शाम को ही पता चलेगा कि आखिर छात्रों की किन किन मांगों को माना गया है और किन किन मांगों को नहीं। धन्यवाद इस खबर पर हमारे साथ जुड़ते हुए दर्शकों तक तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो हमीरपुर में जल जीवन मिशन को लेकर आई विदेशी टीम, जल जीवन मिशन को लेकर विदेशी टीम जो है वो हमीरपुर पहुंची है। जल जीवन मिशन के कार्यों का स्थलीय अवलोकन करने के लिए विदेश की एक टीम इस वक्त हमीरपुर में भी मौजूद है। तो डेनमार्क और चीन की एम्बेसी टीम द्वारा किया जा रहा है भ्रमण। स्थानीय लोगों ने उत्साह के साथ, बेहद ही गर्मजोशी के साथ जो भी विदेशी पहुंचे हैं, उनका स्वागत किया गया है। तो फूल मालाओं के साथ टीम का तिलक लगाकर जो गांव की महिलाएं हैं उन्होंने विदेशी टीम का स्वागत किया है। कुरारा के देवीगंज गांव में टीम ने मुआयना भी किया है। तो स्थलीय मुआयना करती हुई विदेश की ये टीम नजर आई है। जल जीवन मिशन को लेकर विदेश टीम पहुंची है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी ब्रजेश जुड़े हैं। ब्रजेश, जल जीवन मिशन के कार्यों का निरीक्षण किया गया है एक विदेश टीम द्वारा, क्या कुछ अपडेट मिल पा रही है? जी ब्रजेश। तो ब्रजेश हमारा संपर्क स्थापित नहीं हो पा रहा है, लेकिन आपको बताते चले कि स्थानीय लोगों ने बेहद ही गर्मजोशी के साथ जो विदेश से टीम पहुंची है उनका स्वागत किया है। फूल मालाओं के साथ टीम का तिलक लगाकर स्वागत किया गया है। फरीदाबाद में कपड़े की दुकान में लगी भीषण आग। तो कपड़े की दुकान में भीषण आग की खबर फरीदाबाद से सामने आई है। आग लगने से आसपास की दुकानों में अफरा तफरी देखने को मिली है। दुकान में रखा लाखों का सामान जलकर राख हो गया। तो ये आप तस्वीरें देख सकते हैं कि जो दुकान है वहां से जो धुएं का गुबार है वो निकलता हुआ दिखाई दिया, जिसकी सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेड की टीम और पुलिस मौके पर पहुंच गई। फायर ब्रिगेड की 3 गाड़ियों ने आग पर काबू पाया है। तो फायर ब्रिगेड की 3 गाड़ियों ने आग पर काबू पाने के लिए तमाम जद्दोजहद भी करती हुई दिखाई दी है। सेक्टर 10 का ये पूरा मामला बताया गया है। नोएडा में ड्रग्स के ठिकानों पर बड़ी छापेमारी। तो ड्रग्स के ठिकानों पर बड़ी छापेमारी की कार्रवाई देखने को मिली है। सीपी लक्ष्मी सिंह के नेतृत्व में ये छापेमारी की कार्रवाई की गई है। तो आपको हम बताते चले कि 200 करोड़ की 48 किलो एमडीएमए ड्रग्स भी इस दौरान बरामद की गई है और यूपी की अब तक की सबसे बड़ी ड्रग्स रिकवरी आज नोएडा में की गई है। आपको बताते चले कि सीएम yogi adityanath की नजर ड्रग्स माफियाओं पर टेढ़ी हो गई है और 48 घंटे के भीतर ही एक बड़ी कार्रवाई की गई है, जहां 100 करोड़ कीमत का भी जो माल है वो बरामद किया गया है। अफ्रीकी मूल के 9 नागरिकों को भी अरेस्ट किया गया है। बीटा 2 थाना क्षेत्र में पकड़ी गई ड्रग्स की ये बड़ी खेप है। तो आपको बताते चले कि पुलिस को बेहद ही बड़ी सफलता हाथ लगी है। ड्रग्स के ठिकानों पर नोएडा में बड़ी छापेमारी की कार्रवाई की गई है। तो लखनऊ में लॉरेंस बिश्नोई ग्रुप की धरपकड़ में एनआईए ने की छापेमारी। लॉरेंस बिश्नोई ग्रुप की धरपकड़ के लिए एनआईए की टीम की छापेमारी देखने को मिली है। लॉरेंस बिश्नोई ग्रुप से जुड़े सुपारी किलर की तलाश में एनआईए टीम पहुंची थी लखनऊ। सुपारी किलर का लखनऊ के गोमती नगर विस्तार के व्यू अपार्टमेंट में ठिकाना बताया गया था, जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई की है। विकास सिंह ड्रग हथियार सप्लाई के साथ करता था सुपारी किलिंग का भी काम। तो एनआईए की टीम ने विकास की तलाश में अयोध्या के ठिकानों पर भी लगातार छापेमारी की कार्रवाई की है।
तो लॉरेंस बिश्नोई ग्रुप की धरपकड़ में एनआईए की छापेमारी जारी है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी कलीम हमारे साथ जुड़े हैं। कलीम, लखनऊ में एनआईए की टीम पहुंची थी जहां पर छापेमारी का दौर लगातार जारी है, क्या कुछ सफलता मिल पाई है टीम को?
तरीके से जो है एनआईए की टीम जो है सुबह से ही लगातार जो है छापेमारी कर रही थी, जिसको लेकर के बताया जा रहा था जो गैंगस्टर हैं और इसके साथ साथ जो खालिस्तानी है उन सभी के खिलाफ लगातार रेड चल रही थी। इसके साथ ही जो बात सामने आ रही थी जिस तरीके से लगातार रेड चली और राजधानी लखनऊ में भी गोमती नगर विस्तार में जिस तरीके से छापेमारी की गई, ये मकान जहां पे छापेमारी हुई थी वो विकास सिंह का बताया जाए, जो लॉरेंस बिश्नोई जो एक बड़ा माफिया बताया जा रहा है, जो गैंगस्टर बड़ा है, जिसका नाम अतीक अहमद हत्याकांड से भी जुड़ा था। इसके साथ ही जो अभी तिहाड़ जेल में हत्याकांड हुआ था उससे भी इसका नाम जुड़ा था। तो इन दोनों नामों को लेकर के जिस तरीके से लॉरेंस बिश्नोई का नाम लगातार सुर्खियों में आ रहा, उसके बाद एनआईए की टीम लगातार छापेमारी कर रही है, लेकिन अभी तक तो जो है इस मामले में विकास सिंह भी को नहीं पकड़ा जा सका, क्योंकि विकास सिंह के विषय में जो बताया गया है कि ये जिस तरीके से लॉरेंस बिश्नोई है उसका जो है ये सुपारी किलर था, लगातार ये उसका काम भी देखता था और सुपारी लेकर के घटनाओं को अंजाम देता था। फिलहाल जिस तरीके से इसका जो पूरा आपराधिक इतिहास देखा जा रहा है उसको लेकर के इसके खिलाफ एक बड़ी कार्रवाई की जा रही है और इसके साथ जो इसका जो मेन ठिकाना है अयोध्या, अयोध्या में भी फिलहाल छापेमारी की गई, लेकिन विकास को पकड़ने में अभी तक किसी तरह की सफलता नहीं मिल पाई है। लेकिन इसके साथ ही 100 से
बिल्कुल, यानी कि कलीम, लगातार जो छापेमारी का दौर है वो तो लगातार जारी है, लेकिन फिलहाल एनआईए की टीम को अभी सफलता नहीं मिल पाई है। धन्यवाद कलीम, हमारे साथ जुड़ते हुए दर्शकों तक तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। पूर्व कैबिनेट मंत्री हरिशंकर तिवारी के अंतिम दर्शन में जनसैलाब देखने को मिला। पूर्व कैबिनेट मंत्री के निधन की खबर बीते देर रात सामने आई थी, जहां बड़हलगंज के नेशनल इंटर कॉलेज में अंतिम दर्शन के लिए उनका पार्थिव शरीर रखा गया था। बड़हलगंज के मुक्ति धाम पर उनका अंतिम संस्कार की जो प्रक्रिया है वो भी अब शुरू हो चुकी है। अंतिम संस्कार के लिए पार्थिव शरीर मुक्ति धाम के लिए निकाल भी दिया गया है और वहां पर अब अंतिम जो दर्शन, जो अंतिम प्रक्रिया है वो भी शुरू हो चुकी है। पूर्व कैबिनेट मंत्री हरिशंकर तिवारी के अंतिम दर्शन में जन सैलाब उमड़ा है।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।